आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले महिंद्रा थार रॉक्स की MX5 वाले वेरंट के बारे में कि गाड़ी में आपको क्या फीचर्स मिलता है गाड़ी की प्रैसिंग बगर का आज की पर दिसकस करने वाले तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब ने किया त क्योंकि इस वीडियो में आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है कि यह गारी आपको लेना चाहिए या नहीं तो गारी के इगर फ्रन प्राइल के बात की जी जितिया है यहाँ पर नदिफरेंस देखने को नहीं है यहाँ पर आखेक साइड आपको यहाँ यहाँ आपको अगयाइड प्रफ Crime इख़ने को मिलते है तो नीचे आपको यहाँ है। दी गई है यह साड़ भी आपको सेम पूरा सेटप दिया गया है यह जो अपना MX-5 वाला वेरेंट है इसमें आपको एडास वगरा कुछ नहीं मिलता है बाकी front profile गारी की कुछ ऐसी है side profile के अगर बात किया है तो side से आपको कुछ महिंद्रा थार रॉक्स MX-5 वाला वेरेंट जिसमें आपको fender पर ही indicator दिया गया है और अगर इसके tear profile की बात किया है तो 18 इंचिस के आपको इसमें tires मिलते हैं साथी में aloize का design देख सकते हो थोड़ा सा अलग है जो top end वेरेंट में जो आपको aloize मिलता है ना उसमें और इसमें वाई थोड़ा सा difference है यहां पर देख सकते हो पूरी वाई जो थार 5 दोर है उसकी side profile ओ और वेमस आपको कुछ ऐसे दिये गया है जिसमें थार लिखा हुआ है normal key से भी गाड़ी को आप lock on lock कर सकते हो तो side profile अपनी थार की कुछ ऐसे मिल जाती है यहां पर देख सकते हो मैंने आपको इसका top end वेरेंट दिखाए था सेम आपको पूरी वही वाली profile मिलने वाली है कोई वी डिफरेंस उसमें नहीं दिया गया है बाकि अगर इसके rear profile के बा बाकि यह अपका spare will हो गया यहां पर stop line मिल जाती है पीछे के side rear defogger कभी setup दिया गया और rear wiper भी आपको इस वेरेंट में मिलता है वाशर वगिरा सब कुछ दिया गया है लाइट्स की अगर बात किया तो पीछे के side आपको LED lights देखने को मिलती है यहां पर आपका indicator हो जाता है बाकि backlight देगे नीचे के side आपको reflector मिल जाती है बूट को बाई open करने के लिए यहां से भी कर सकते हो और आपको keys में भी boot को unlock करने के लिए दिया गया है इसके boot space को दिखा देता हो तो यहां पर देख सकते हो कुछ ऐसा आपको इसमें boot space देखने को मिलेगा यहां पर अच् इसमें क्या आपडेट है क्या आपको इसकी प्राइस नहीं बताए तो भाई यह गाड़ी अपनी स्टार्ट होती है साड़े अठारा लाख रुपाय से सारे अठारा लाख रुपाय आपको इसका action room देखने को पड़ेगा सामने अपने diesel automatic इसमें आपको दो इंजन इसका इंटिरियर में क्या क्या दिया गया और इस प्राइस रेंज पे यह गारी सैटिस्फाइड होती है कि नहीं आपके बजट में तो इंटिरियर के बात किए नहीं तो देख सकते है यहां पर आपको आपको इसका डेट पैडल वगरह सब कुछ मिलता है यहां पको इट को एड़ेस्ट कर सकते हो, ideal start stop, parking sensors को आफ कर सकते हो, साथ ही में hill descent भी मिल जाता है, इस event देख सकते हैं, कुछ ऐसा इस event दिया गया है, गारी में entry लेने के लिए आपको यहाँ पे food trash मिलती है, तो चलिए गारी के अंदर बैठते हैं, उसके interior को explore करते हैं, तो यहाँ पर आपको interior देखने को मिलेगा, महिंदरा था, rocks MX-5 वाला वेरेंड का, तो चलिए इसके ignition को on करते हैं, क्योंकि engine start stop button आपको यहाँ पे दी गई है, तो यहाँ से आप अपने गारे के ignition को on कर सकते हो, देख सकते हो भाई, कुछ ऐसा आपको इसमें M.I.D. देखने को मिलती है, यही साइड आपको speedometer मिल जाता है, यही साइड आपको tachometer मिल जाती है, सामने भाई, यहाँ पे देख सकते हो, आपको पूरी driving information वगरा मिल जागी, यहाँ से उसे set वगरा कर सकते हो, क्या-क्या features मिलते हैं, उसके बारे में बताता हूँ, check the tire direction आ गई भाई, यहाँ पे दे sensing wiper भी मिल जाती, महिंद्रा का logo आपको यहाँ पे मिलता है, और cruise control वगरा, जितने telephonic controls है न, आपके infotainment system के सब कुछ भाई आपको यहाँ पे दिया गया है, तो यह कुछ ऐसा आपको interior इसमें देखने को मिल जाता है, AC vent आपको कुछ इस design में मिल जाते है, AC के भाई आप पे passenger airbag को on off करने का दिया गया, नीचे के साइड आपको wireless charger, type C charging मिल जाती है, और एक B type मिल जाती है, gearbox भाई आपको इसमें automatic मिलता है, यहाँ पे समान वगरा रख सकते हो, देख सकते हो, पूरा interior, दो cup holders, parking brake आपको manual दी गया है, arm wrist को यहाँ से आप आगे पीछे कर सकते हो, और यहाँ पे अपना storage मिल जाता है, आगे के side भाई आपको dashboard में यहाँ पे देख सकते हो, कुछ ऐसा glove box मिलता है, छोटी है थोड़ी सी, लेकिन काम चल जाएगा, यहाँ पे grab handles बगरा मिल जाते हो, वो side भी SIM setup दिया गया, इस power windows की controls, AC wind, grab handles बगरा दिया गया, यहाँ पे आ आपका जो Apple CarPlay है आपको wireless नहीं होगे, वो wide through होगे, इसमें बहुत से आपको controls बगरा मिल जाते है, reverse बगरा कर सकतो, reverse camera मिल जाता है, साथी में यहाँ पे देख सकते हो, पूरे features बगरा के अगर बात की जाना, पे driving के लिए पूरा आपको दिया गया, fuel info बगरा मिल जाती है, यह देख सकते है, steering wheel को, engine temperature हो गया, alignment बगरा होगी, pitch आपकी क्या है, roll कैईए, आपको off-roading में काम आने वाली, साथी में यहाँ पे tachometer बगरा है, वो सब भी digital में आ जाती है, temperature हो गई, trip information हो गई, अब अगर आप on-road में जाते हो, यहाँ पे देख सकते हो, on-road, off-road, सब मिल जाता है, on-road में जाते हो, यहाँ पे compass मिल जाता है, engine की power मिल जाती हो, talk figure, geforce वगरा मिल जाता है, racing mode भी आता है, racing mode आप यहाँ से देख सकते हो, वो आप जब start करोगा, वो आप सेफ करकर रखोगा, वो आएगी, custom भाई, अपना यहाँ से पूरा इसे set वगरा कर सकते हो, का भाई, अराम से बंदे बाहर निकल जाएंगे, वाईजर में आपको कोई भी mirror वगरा नहीं मिलता है, यह सेट भी एक वाईजर मिलती है, जिसमें एक mirror मिलता है, यहाँ पे कुछ ऐसा आपको air beam देखने को मिल जाता है, साथ ही में यहाँ पे एक sun glass holder भी दी गई है, lights के अग LED मिलती है, देख सकते हो, पूरी LED light का यहाँ पर setup दिया गया है, गाड़ी में na LED बहुत यूज़ हुआ है, फ्रंट के साइड भी rear के साइड भी चारो तरफ यूज़ हुआ है, जो price range पे गाड़ी आ रही है, साड़े अठारा लाक रुपए एक शर्म, उस हिसाब से इसका interior को justify कर रहे हैं कि नहीं, कमेंड करके जरूर बताना, seats आपको इसमें ventilated नहीं मिलते हैं, लेकिन इसके उपर वाले rent में ventilated seats का भी feature दिया गया है, देख सकतो पूरी seats वगरा जो interior है, काफी मतलब एक premium interior आ रही है, तो चलिए इसके rear row में लेके चलता हूँ कि पीछे के साइड आपको इसमें क्या-क्या दिया गया है, तो यहाँ पर आपको food trash मिलता है, गाड़ी से बाहर निकलने के लिए, क्योंकि गाड़ी थोड़ी से उची है, ग्रॉंड क्लेंस बगरा ज्यादा है, तो यहाँ देख सकतो यह वाला जो इसका door है, यहाँ पर आपको इसमें door handle कर सकते हो, साथ ही मैं पहले मैं बैड जाता हूं, उसके बाद आपको दिखाता हूं कि इसमें क्या comfort आपको मिलता है, सकते हो कुछ ऐसा आपको इसमें लेक्स मिलने वाला काफी सही है, मतलब जो होना चाहिए था ना, मतलब यह मतलब फाइब दोर इसमें आगी ना, थ्री लाइड भी आपको मिलती है, जो कि भाई यहां पे LED दी गई है, वो साट भी एक reading light दी गई है, यह बाग की देख सकते हो, पीछे से क्या सनरुप की पूरी लुक आ रही है और गाड़ी की interior आ रही है, काफी लाजवाब, काफी मतलब premium interior देखने को मिल रहा है, बीच में इसके लिए भी यहां पे जगा दी गई, मतलब यह है पूरा फ्लैट दिया गया, तो यह आपको कैसा लग रहा है, कमेंड करके जरूर बताना, कैसे लिए भाई हो, आपको महिंद्रा था, रॉक्स MX-5 बल अवेरंट, जिसकी कीमत भाई, साड़े अठारा लाख रुपया है और अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, मिलते हैं फिर और किसी नए वीडियो में तब तक के लिए, बाई